Welcome to the channel Gyapanacademy. इस वीडियो में आप देखेंगे नॉन हिंदी का लेसन 8 से 14 तक के ऑब्जेक्टिव का निचोड़, यानी कि ऑब्जेक्टिव का तांडव। यह वीडियो डीपली समझिएगा और देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं।
तो यहाँ पहला क्वेश्चन है, बच्चे की दुआ किस प्रकार का गीत है? यहाँ देखेंगे युद्ध गीत है कि प्रार्थना गीत है, स्वार्थ गीत है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि बच्चे की दुआ हम आपको बताए भी थे कि ये एक प्रार्थना गीत है जो बच्चे गॉड से प्रार्थना कर रहे हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बच्चे की दुआ कविता में क्या संदेश मिलता है? तो बच्चे की दुआ कविता में हमें नेकी के राह पर चलने का संदेश मिलता है, यानी नेकी की राह पर चलना, यही संदेश हमको मिलता है। अगला क्वेश्चन है, गौर से देखिएगा और इसे समझते चलिएगा, समझिएगा तो ऑटोमेटिक आपको याद भी हो जाएगा। बच्चे की दुआ किस विद्या की रचना है? तो आपको बता दें कि ये कविता है, निबंध नहीं है, आपको बताए थे हम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यहाँ देखिए, दर्दमंद और वंचितों की हिफाजत की संकल्प किस कविता से लिया गया है? ये आप बता सकते हैं किस कविता में है, तो यही है बच्चों की दुआ कविता से ये लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, बच्चे की दुआ शीर्षक कविता में किसे बेहतर बनाने का कामना मुखर होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सही होगा, यहाँ पे संसार। यहाँ पे एक और चीज़ लिखा है, विश्व भी लिखा है, थोड़ा सा ध्यान दिए तो ये भी सही हो जाएगा, थोड़ा सा ऑप्शन में मिस्टेक हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, किसकी, ये किसकी पंक्ति है, आखिर ये किसने लिखा है, इसके बारे में आप खुद यहाँ पे सोच करके बताइए। आपको हम बताए थे इसके बारे में डीपली और इसका कुछ अर्थ भी आपको समझाए थे और कुछ ट्रिक भी बताए थे। तो इसको आप बताइए कि बच मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको किसकी पंक्ति है? ये दिनकर की पंक्ति है या फिर शंकर शैलेंद्र की पंक्ति है या फिर इकबाल के या फिर अरुण कमल की है? यहाँ पे जो क्वेश्चन है अगर आपको पता होना चाहिए तो ये क्या हो जाएगा, इकबाल, क्योंकि बच्चे के दुआ बालक को भी कहते हैं। ठीक है, बाल लास्ट में आ रहा है बालक, तो यही आपका आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, बच्चे की दुआ कविता में दुआ कौन करता है? तो बच्चे करते हैं, जाहिर सी बात है। अगला क्वेश्चन है, देखिए नाइन लेसन में हम लोग आते हैं, इसमें ज़्यादा मल्टीपल चॉइस कुछ नहीं बना है, लेकिन फिर भी जो भी है इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस है। अशोक का शस्त्र त्याग एकांकी में किस पक्ष का मार्मिक विकास कराती है? तो अहिंसा के पक्ष में। ठीक है, यानी कि यहाँ पे अहिंसा के बारे में ये बताया गया है, हिंसा के बारे में नहीं बताया गया, ये भी गलत होगा, ये भी और ये भी। अगला क्वेश्चन है, अशोक के शस्त्र त्याग एकांकी किसके पक्ष में तर्क देती है? तो आपको पता होना चाहिए कि शांति के पक्ष में अब तर्क देती है, क्योंकि अशोक ने शस्त्र त्याग करके शांति का धर्म ही बौद्ध धर्म अपनाया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे अशोक, अशोक कहाँ का सम्राट था? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा अशोक मगध का सम्राट था। अगला क्वेश्चन है, कलिंग का युद्ध कितने वर्षों से चला आ रहा है? तो हो जाएगा ये चार वर्षों से चला आ रहा है। कलिंग का युद्ध चार वर्षों से चला आ रहा था, आपको बताए भी थे डीपली कहानी में, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच यहाँ पे दे रहा है, अशोक का शस्त्र त्याग शीर्षक पाठ का मुख्य मूल उद्देश्य क्या था? तो मूल उद्देश्य क्या था? अहिंसा परमो धर्म था कि यह शांति के पक्षधर था। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों था, ठीक है, यानी इसमें दोनों ऑप्शन सही हो जाएगा। कलिंग महाराज की कन्या कौन थी? तो आपको पता होना चाहिए कि कलिंग महाराज की कन्या कौन थी? पद्मावती थी, ठीक है, यानी कि पद्मा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बस पद्मावती मूवी से ध्यान आ गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, थोड़ा सा इसको हटा दें हम, आपको डीपली दिखेगा। अशोक का शस्त्र त्याग किस विद्या की रचना है? तो आपको पता होना चाहिए कि अशोक का शस्त्र त्याग ऊपर ही बताए थे, एकांकी है, ठीक है। अब है अशोक का शस्त्र त्याग किसकी रचना है? तो ये वंशीधर श्रीवास्तव की रचना है। यहाँ से ऑप्शन नहीं दिए हैं क्योंकि समय बहुत कम है, तो आप याद रखिएगा वंशीधर श्रीवास्तव द्वारा रचित यह एक एकांकी अशोक का शस्त्र त्याग है। अशोक ने अपने शस्त्र को त्याग दिया था। अगला नौ नंबर क्वेश्चन है, पद्मा कौन थी? ऑप्शन है कलिंग की राजकुमारी, या फिर कलिंग की महारानी, या ऑप्शन थर्ड है कलिंग की नर्तकी, या फिर ऑप्शन डी जो है कलिंग की दासी। तो आप जानते हैं कि कलिंग की राजकुमारी का नाम था पद्मा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिएगा, पद्मा के ललकारने पर अशोक ने क्या किया? युद्ध करने लगे, या फिर युद्ध करना छोड़ दिया, या डर कर, मतलब डर कर युद्ध छोड़ दिए, या कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका सही होगा, युद्ध करना छोड़ दिए, ठीक है, क्योंकि वो स्त्रियों पर हाथ नहीं उठाते थे। अगला क्वेश्चन है, अस्त्र हथियार है, कैसा हथियार है? अस्त्र तो फेंक कर मारने वाले, नहीं फेंक कर चलाने वाला एक हथियार है जिसको अस्त्र बोलते हैं। पद्मा किसका बदला लेना चाहती थी? ऑप्शन आप ध्यान से देखिएगा, अपने भाई का, अपने पति का, अपने पिता का या अपने पुत्र का। तो आपको बता दें कि यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा थर्ड, अपने पिता की मृत्यु का बदला लेना चाहती थी, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, अशोक का शस्त्र त्याग शीर्षक एकांकी में किसके मुख्य पा-, कितने मुख्य पात्र हैं? तो यहाँ पे दो ही ठो तो मेन पात्र हैं, ठीक है, एक थे अशोक और एक थी पद्मा। अगला क्वेश्चन है, पद्मा का संबंध है, पद्मा कहाँ से थी? तो आपको बता दे रहे हैं कि वो कलिंग की राजकुमारी थी, ठीक है, वैसे कहानी में आप पढ़े भी हैं। अब देखते हैं टेन लेसन। टेन लेसन है ईर्ष्या का संबंध है। तो कभी भी ईर्ष्या क्यों होता है? जब सामने वाला व्यक्ति ज़्यादा डेवलप करता है, यानी प्रतिद्वंदी कंपटीशन जब होता है तब ईर्ष्या उत्पन्न होने लगता है, ठीक है। ईर्ष्या, ईर्ष्या से बचने का क्या उपाय है? तो मानसिक अनुशासन, आराम से बैठ करके और अपने मन द्वारा अनुशासन करना चाहिए, यही इसका उपाय है।
अगला क्वेश्चन है, यार ये तो बाजार की मक्खियां हैं जो क्या करती हैं, अकारण हमारे चारों ओर भनभनाया करती हैं, किनकी पंक्ति है? तो आपको बता दें कि ये नीत्शे की पंक्ति है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 4 नंबर, किसे लेखक ने अनोखा वरदान कहा है? तो आपको बताए थे पढ़ते समय कि ईर्ष्या को लेखक ने अनोखा वरदान कहा है। ईर्ष्या कौन करता है? जो दूसरों का सुख नहीं देख सकता है, या फिर दूसरा है दूसरों को हानि पहुंचाता है, या फिर सुख संतोष को अधूरा मानता है, या उपयुक्त तीनों। तो आपको यहाँ पे बता दें कि ये सब ईर्ष्या, मतलब देखा जाए तो इसमें सब हो जाएगा, उपयुक्त तीनों हो जाएगा, क्योंकि जो दूसरों का सुखी नहीं देखता है वो भी ईर्ष्यालु होता है, दूसरों को हानि पहुंचाता है यानी उसी के वजह से हानि पहुंचाता है, जब गुस्सा रहेगा तो उपयुक्त तीनों हो जाएगा। यहाँ अगला क्वेश्चन है, दिनकर जी के घर के बगल में कौन एक डैश साहब हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि दिनकर जी के बगल में आखिरकार कौन यहाँ पे थे, तो वकील साहब थे कि डॉक्टर साहब की मैनेजर साहब की, यहाँ पे इनमें से कोई नहीं, तो वकील साहब थे, वकील को नहीं देखना चाहते थे, ठीक है। यहाँ देखिए 7 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे 7 नंबर जो है लिखा है, मनुष्य के हृदय में किसकी उदय से सूर्य माध्यम सा दिखने लगता है। यहाँ माध्यम जो है ये थोड़ा सा देहाती भाषा है, लेकिन किताब में यही दिया है। तो देखिए, अगर आपके अंदर ईर्ष्या उत्पन्न हो जाती है तो हर चीज़ आपको बुरे नज़रों से, मतलब आप बुरे नज़र से सब कुछ देखने लगते हैं, यानी ईर्ष्या आपका सही उत्तर होगा। अगला है, ईर्ष्या क्या, ईर्ष्या का क्या कार्य है? तो आपको पता होना चाहिए कि ईर्ष्या का कौन सा काम है, बर्बाद करना काम है कि जलाना काम है कि जलना काम है। तो ईर्ष्या खुद को क्या करता है, जला देता है, यानी कि जलाना इसका काम है, ठीक है। अगला कि तुम्हारी निंदा वही करेगा तुमने जिसका कभी भलाई किया हो, ठीक है। याद रखिएगा, आप कभी किसी का भलाई कर रहे हैं तो हम कभी ना कभी आपका बुराई ज़रूर करेगा। ये कौन बात बोले हैं, हमेशा ये बात बोले हैं आपके ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ईर्ष्या की बड़ी बेटी का क्या नाम है? तो ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है, ठीक है। यहाँ अगला क्वेश्चन है, व्यक्ति के तनाव को कम करने में खास योगदान किसका रहता है? तो अंतरात्मा को। अगर आप खुद प्रेशर में ज़्यादा हैं, ठीक है, तो आप अपने मन को शांति रखने के लिए आपके अंतरात्मा से ही आवाज़ निकलना चाहिए कि आपको क्या करना है, ठीक है, अंदर के आत्मा से। लोग कहते हैं ना कि दिल से सोचो, तो दिल से सोचना नहीं जाता है, वही बोला जाता है कि अंतरात्मा से सोचो, ठीक है। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म हुआ था, कहाँ हुआ था? तो बिहार में ही इनका जन्म हुआ था। ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से पाठ की विद्या है, तो ये एक निबंध है, आपको बता दें कि ये क्या है, निबंध है। अगला क्वेश्चन है, ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से पाठ के लेखक कौन है? तो रामधारी सिंह दिनकर। एक ही क्वेश्चन बार बार घुमा घुमा पूछता है, इसीलिए हम इस तरीके से आपको बता दिए हैं। यहाँ देखिए, अब इलेवन लेसन है कि मैं कहता, मैं कहता हूँ आँखिन देखी और तू कहता कागज की लेखी। यह पंक्ति किसके द्वारा लिखा गया है और किस पद में लिखा गया? आपको बता दें कि कबीर के पद में बोला जाता है कि मैं कहता, मैं जो आंख से देखता हूँ वो कहता हूँ और तुम क्या कहते हो, जो कागज में लिखा है वो कहते हो। ये कबीर के पद में का है, ठीक है। कबीर अपनी रचना से किस पर करारा, करारा प्रहार किए हैं? तो यहाँ देखिए बाह्य आडंबरों एवं व्यर्थ अनुष्ठानों पर करारा प्रहार किए हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है, मोको कहाँ ढूंढत बंदे मैं तो तेरे पास में, प्रयुक्त उपयुक्त, अगर यहाँ पे उपयुक्त भी लिख सकते हैं, ठीक है। पंक्ति किस पार्ट से है तो ये भी बता दे रहे हैं आपका, ठीक है, कबीर के दोहे से है। और ये बात खुद कौन बोल रहा है? तो भगवान यानी कि गॉड खुदा बोल रहे हैं कि मेरे को तुम इधर उधर कहाँ ढूंढ रहे हो, हम तो तुम्हारे पास में ही है, बस सच्चे मन से मेरा प्रार्थना करो। अगला क्वेश्चन है, कबीर किस काल के कवि हैं? तो भक्ति काल के कवि हैं, ठीक है। उसके बाद से मनुआ का क्या अर्थ है? तो मनुआ का अर्थ होता है मन, ठीक है। मनुआ तो दहो दिशी फिरे इस टाइप का आता है, मनुआ जो मन होता है दसों दिशा में फिरता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कबीर के अनुसार व्यक्ति किस कारण से सत्य की पहचान नहीं करता है? अपनी अज्ञानता के कारण। अगर व्यक्ति के अंदर अज्ञानता है तो सत्य का पहचान जिंदगी में कभी नहीं कर सकता है कि सही क्या है और गलत क्या है। कबीर के पद शीर्षक पाठ साहित्य किस साहित्य की विद्यार्थी एक पद है, ठीक है। आपको बता दें हम कि ये क्या है, पद है। मोको कहाँ, मोको शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो आपको बताया था कि ये ईश्वर के लिए प्रयोग किया गया है। मोको का क्या अर्थ है? तो मोका का अर्थ है मुझको, मतलब मोको कहाँ ढूंढत है, तो यानी मुझको कहाँ ढूंढत है। अगला है ट्वेल्व लेसन, थोड़ा सा ये थोड़ा सा डीपली देखिएगा और ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। विक्रमशिला पाठ की विद्या है तो ये एक निबंध है, ठीक है। किस विद्या के क्षेत्र में आर्यभट्ट विश्व प्रसिद्ध है? तो खगोल विद्या के बारे में ये विश्व प्रसिद्ध है, ये आपसे पूछा जाता है। लामा संप्रदाय जो है इसकी शुरुआत किसने की? तो अतीश दीपंकर ने की है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तिब्बत में बौद्ध का प्रचार किसने किया? तो अतीश दीपंकर ने किया है। विक्रमशिला की स्थापना कब हुई? तो आठवीं सदी में हुई। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला आधुनिक किस जिले में अवस्थित है? तो भागलपुर। और पुराना इसका नाम है महाजन पद, जो बिहार में ही है, इसका पुराना नाम था महाजन पद और आज ये क्या है, भागलपुर जिला में है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ देखिएगा, विक्रमशिला किस गांव में उपस्थित है? तो यहाँ याद रखिएगा अंतीचक गांव में, थोड़ा सा नाम उटपटांग है। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके संरक्षण में हुआ? तो पल्लव वंश के एक राजा थे धर्मपाल। याद रखिएगा इसमें दो दो क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है। पूछा जाए कि धर्मपाल किस वंश के राजा थे, तो आप बोलिएगा कौन, पल्लव वंश के राजा थे। या फिर ये क्वेश्चन जो यहाँ पे लिखा गया है कि किसके द्वारा ये संरक्षण किया गया, संरक्षण हुआ है? तो ये धर्मपाल के द्वारा हुआ है। अगला देखिए, विक्रमशिला में कितने महाविद्यालय हैं? तो यहाँ पे छः महाविद्यालय हैं। विक्रमशिला के प्रथम आचार्य कुलपति कौन थे? तो हरिभद्र, इनका दूसरा नाम शांतिभद्र भी है। अगला है, थोड़ा सा यहाँ ध्यान से देखिएगा, अष्टसाहसिक्रा प्रज्ञा पारमिता की पांडुलिपि किसके शासनकाल में तैयार की गई? ये वर्ड ही पूरा ये ध्यान रखिएगा। तो राजा गोपाल द्वितीय के शासनकाल में ये तैयार हुआ था। प्रत्येक नया विद्यार्थी को किस वर्ग में रहना पड़ता? तो आपको बता दें कि भिक्षु वर्ग में रहना पड़ता, यानी कोई भी अगर नया एडमिशन लेता है कहाँ पे, विक्रमशिला विश्वविद्यालय में, तो उसे भिक्षु का रूप धारण करना पड़ता था। अगला क्वेश्चन है, विश्व, अब सॉरी, विक्रमशिला में अध्यापन का माध्यम क्या था? संस्कृत। संस्कृत से वो, ठीक है, जैसे English Medium Hindi Medium होता था, उसका मीडियम क्या था? संस्कृत था। संस्कृत में ही शिक्षा दिया जाता था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय का सर्वनाश किसने किया? तो तुर्कों द्वारा किया गया था। वो समझ रहे थे विद्यालय को कि किसी का किला है और आकर के आक्रमण कर दिया और इस तरह से विक्रमशिला का विनाश हो गया। थर्टीन लेसन है, साफ दिख रहा होगा, थोड़ा बहुत इधर उधर हो गया। किताब पढ़ने का शौक किसे था? तो संजू को था, ठीक है। संजू को उसे कभी भी उपहार में क्या मिलता था? कभी भी जो भी अगर किसी भी कंपटीशन में वो अगर अच्छा नंबर लाती थी तो उसे किताबें ही मिलता था। घर उसका कैसा हो गया था? एक छोटा सा लाइब्रेरी के जैसा बन गया था। संजू द्वारा गांधी जी की पढ़ी गई पुस्तक कौन सी है? तो सत्य का प्रयोग। अगला क्वेश्चन है, किसके डायरी को पढ़ने के बाद संजू डायरी लिखने के लिए प्रेरित हो गए? तो गांधी जी के डायरी जब पढ़ी सत्य का प्रयोग तो ये प्रेरित हो गई है। अब देखो, बिटिया आज स्कूल ना जाओ, बिटिया आज स्कूल ना जाओ, सामने की छींक है, किसने कही? तो ये दादी माँ ने बोली है, ठीक है। और ये कब की बात है? तो 6 जनवरी का बात है, ये भी है 6 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे, याद रखिएगा 1997। संजू की दादी पिकनिक, संजू की दीदी पिकनिक मनाने कब गई? तो आपको बता दें कि 3 जनवरी को गई। आपको ट्रिक भी बताए हैं लेसन जब पढ़ाए हैं हम, ठीक है। अगला है, दीदी की डायरी किस पाठ की विद्या है? तो ये डायरी ही है, तो डायरी पाठ की विद्या है। तोतो चांद कैसी लड़की थी? तो ये कैसी लड़की थी बाबू? मनमौजी लड़की थी, ठीक है, मनमौजी होगा यहाँ पे। दीदी ने तोतो चांद की कहानी कब पढ़ी? तो 4 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे यहाँ पे होगा, ठीक है। और वो दिन रविवार का था, नाश्ता वगैरह करके और फिर कहानी पढ़ने बैठ गई थी। संजू किस कक्षा में पढ़ती थी? तो आपको बता दें कि संजू 8वीं कक्षा में पढ़ती थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, 4 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू ने डायरी में किसके बारे में बताया? ठीक है, तो जापानी लड़की तोतो चान के बारे में बताया था, जो कि बहुत ही मनमौजी लड़की थी। अगला क्वेश्चन है, किसकी शादी बचपन में तय हो गई थी? तो यहाँ पे देखिए नीलू की शादी इसकी फ्रेंड थी और इसी की शादी तय हो जाने के बेचारी नीलू पढ़ना चाहती थी, लेकिन उसके घर वाले उसको पढ़ने नहीं दिए, उसका शादी तय कर दिए, इसलिए काफ़ी दुखी भी थी संजू की बहन। फोर्टीन लेसन है, किसका वृक्ष अनेक बदलावों का साक्षी है? तो प्राचीन पीपल का। पीपल वैसे ही खड़ा रहता है और विश्व मतलब कि क्या होता है, संसार में बहुत परिवर्तन हो जाता है, यानी बहुत पुराना ये पेड़ होता है। ठीक है, गोपाल सिंह नेपाली की कविता है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि गोपाल सिंह नेपाली द्वारा कौन सी कविता लिखा गया है, तो यहाँ पे होगा पीपल। पीपल पाठ की विद्या कैसा है, तो ये एक प्रकार का क्या है, कविता है। अब यहाँ अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से देखिए और इसको समझते चलिएगा, समझिएगा तो याद हो जाएगा। पीपल कविता में किस भाव का व्यंजना हुआ है, मतलब किस भाव को बताया गया है, तो यहाँ पे पूरा का पूरा जंगल के प्रकृति सौंदर्य यानी सुंदरता के बारे में वर्णन किया गया है कि किस तरह से पीपल के नीचे नदियाँ बहती हैं, कैसे कैसे आवाज़ें आते हैं, मतलब देखा जाए तो जंगल भी एक प्रकार का स्वर्ग का समान ही होता है। ठीक है, यहाँ पे कवि के अनुसार पीपल के पत्ते का आकार कैसा होता है, तो कवि के अनुसार तो गोल होता है, वैसे हम लोग रियल में गोल देखते नहीं हैं, लेकिन कवि के अनुसार इस लेसन में तो गोल ही दिया है, तो उसी के हिसाब से हम लोग पढ़ेंगे। कवि कौन पक्षी रात रात में क्या कर रो रो कर क्या कर रो रो कर बिता देता है अपना रात, तो चकोर। चकोर जो पक्षी है तीतर के जैसा होता है, आपको पिक्चर भी हम दिखाए थे। ठीक है, चकोर जो होता है रो रो करके सुबह कर देता है। भारतीय संस्कृति में पीपल का क्या स्थान है, तो पूजनीय होता है। क्यों पूजनीय होता है, लोग काफ़ी उसको पूजा भी करते हैं, ठीक है, गॉड का भी दर्जा देते हैं। बुलबुल किस ऋतु में गाती है, तो वर्षा ऋतु में गाती है। अगला क्वेश्चन है, निर्झर के पास खड़ा पीपल सुनता रहता कल कल छल छल, यह पंक्ति किसके द्वारा रचित है, तो आपको बता दें गोपाल सिंह नेपाली के द्वारा रचित है।
तो देखा ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कितना शानदार था। तो प्लीज इसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, जो लोग कभी तैयारी नहीं किए, कभी पढ़ाई नहीं किए, वो एक बार उन लोगों को शेयर कीजिए, रिकमेंड कीजिए इस वीडियो को, क्योंकि उनसे इस वीडियो को देखने के बाद से काफी बेनिफिट होगा। ठीक है, तो अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।